बढ़ते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की और बुदुबार को बाधानता विधानसबाद शेत्रमी मुख्यमंतरी शिवराज सिंग चोहान अपने निर्धारित कारिक्रम से चार बजे के बाद मुंदी पहुचे यहां पर उन्होंने भाजपा के प्रतियाशी नारायर पटेल के लिए आम मतदाताओ से भाजपा को वोड़ देने की अपील की इस दोरान भाजपा सांसत ग्यानेश्वर पाटेल जिलाद यक्षि सेवादास पटेल सहित भाजपा के पतादिकारी वकारी करता आम जनता बड़ी संख्या में मौजूद थी इस दोरान सभा को संबोधित करते हुए मुख्यमंदरी शिवरासिंग चौहान ने कहा कि लाडली बहनों को हर महाराशी दी जा रही है और आवास योजना का भी सर्वे हो चुका है 450 रुपे में सिलेंडर आगे जारी रहेगा आगे सरकार आने पर लाडली बहनों के लिए आवास भी मिलेंगे वहीं गरीब निर्धन लोगों को 100 रुपे में प्रती महा बिजली मिलेगी और विकास जन करलियार कारी की कई योजनाय चल रही है बीजेपी को भारी मतों से विजय बनाए इस दोरान कॉंग्रेस पर भी जम कर कटाक्ष किया और माधान दा विदान सभा में नर्मदा जल लाने का श्रे भाजपा सरकार का बताया जो जनता की फिक्र नहीं अपने बेटों की फिक्र कर रहे है उन्होंने कॉंग्रेस परतंज कस्ते हुए का कि उन्हें प्रदेश का नहीं अपना विकास करना है मैं प्रदेश नहीं अपना परिवार मानता हूँ इस दोरान सभा में बड़ी संख्या में भाजपा कारी करता वह आम जंता मौजूद दी करूंगा करें जोर से बोलो को रोको इसे मत डालने दो मैंने का मुझे दुनिया की कोई ताकत रोक नहीं सकती अपनी बेहनों की सेवा करने और सुनो भाई यो बैनो नारा इंट पटेल ने रसान सजी ने मुझे बताया कि कई बैरे रह गई यह दुद्दस पाच पाच हटो जोर आगा हूना गयना सुरूद अब चुनाव के बाद जीते ही सब के नाम पोर्टल खोल के जोड़ दूगा चिंता अमत करना बैनों में मेरी बैटियो मेरी बैटियो नहीं का मामा यह कई साल ठीक है कि सारी की सब्कों डाली हमें नहीं करने के साल में साथी हमें तो पढ़ना है तो अब एक कई साल की उमर तक की सब बैटियों के खाते में भी हर मेना फिल्चा जाएगा इस खबर पर आपकी क्या है राय हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं तब तक लिए धन्यवाद झाल झाल